हेलो फ्रेंड्स, अगर आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट बना रहे हैं या फिर बनाने वाले हैं तो आपको डेफिनेटली ये प्रॉब्लम फेस हुई होगी कि आप जब भी कोई प्रोडक्ट अपलोड करते हैं, अगर उसकी इमेज की साइज़ अलग अलग साइजेस में है तो प्रोडक्ट कैटलॉग में वो जो इमेजेस है वो बहुत ऊपर नीचे दिखते हैं। जैसे कि मेरे केस में मोबाइल की इमेज का साइज़ अलग है, टी शर्ट की इमेज का साइज़ अलग है, साड़ी की इमेज का साइज़ अलग है। तो जो कैटलॉग है वो कैटलॉग में ये बहुत ही बेकार तरीके से दिख रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें या फिर कैसे फिक्स करें, आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे। इस वीडियो के लिए हमने जो थीम यूज़ किया है वो है Astra Theme. तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले अपने डैशबोर्ड पे। हमारे डैशबोर्ड पे आने के बाद में हमें आ जाना है अपीयरेंस में। अपीयरेंस में से कस्टमाइज पे क्लिक करना है। ये आ गए हम हमारे कस्टमाइजेशन के डैशबोर्ड पर। यहाँ पे आने पर हमें आना है woocommerce में। woocommerce में प्रोडक्ट इमेज पे। Product Image पे आने के बाद में आपको अनक्रॉप को सिलेक्ट करना है और इसे पब्लिश कर देना है। मेरे केस में मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट किया है, इसलिए आपको पब्लिश का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। इसे पब्लिश करने के बाद में हम आ जाते हैं बैक और चलते हैं अपने वेबसाइट की ओर। वेबसाइट पे आने के बाद में हमें यहाँ क्या करना है, हमें यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इंस्पेक्ट पे क्लिक करना है। इंस्पेक्ट पे क्लिक करने के बाद में हमें हमारे वेबसाइट के सोर्स कोड नज़र आ जाएंगे। इस पे आने के बाद में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक एरो दिखाई दे रहा होगा, इस पे क्लिक करना है और आप किसी भी प्रोडक्ट इमेज पे क्लिक कर दे। वहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट इमेज का क्लास है वो मिल जाएगा। यहाँ पे मेरे केस में जो क्लास आ रहा है वो आ रहा है woocommerce यूएल प्रोडक्ट। अब इसे हमें क्या करना है, इसमें हमें आके सबसे पहले हमें कर देना है विड्थ को ऑटो। ये हमने कर दिया हमारे विड्थ को ऑटो। ऑटो करने के बाद में जो इसकी हाइट है, इसकी हाइट को भी चेंज कर देना है। हम इसे कर देते हैं 200 px। 200 px कर दिया हमने। ये देखिए आप साइड में देख सकते हैं जो हमारी हाइट का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है, बट हमारा जो इमेज है लेफ्ट हैंड साइड पे ज़्यादा दिख रहा है। तो इसे भी हम क्या करते हैं, हम मार्जिन जो हमारा है, हम मार्जिन हम हमारा ऑटो कर देते हैं। ये हमने हमारे मार्जिन को कर दिया ऑटो। अब हम अगर देखते हैं तो ये देखिए जो हमारा मार्जिन है, हम मार्जिन को भी ऑटो कर देते हैं। अब देखिए जो हमारा प्रोडक्ट इमेज है ये प्रॉपरली सेंटर में आ चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसके कोड को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में हमें आ जाना है कस्टमाइज में। कस्टमाइज में ये एडिशन सीएसएस का ऑप्शन आपको Astra Theme में नजर आ जाएगा। इसमें आने के बाद में आपको यहाँ पे वो जो कोड है वो वहाँ पे पेस्ट कर देना है और इसे कर देना है पब्लिश। पब्लिश करने के बाद में हम चलते हैं अपने वेबसाइट की ओर। वेबसाइट पे हम यहाँ इसे रिफ्रेश कर देते हैं, इसे कट कर देंगे और इसे रिफ्रेश कर देंगे। ये देखिए, ये जो हमारा इमेज का जो साइज का जो प्रॉब्लम था वो अब फिक्स हो चुका है। अब एक चीज हमें और करनी है, हम जब इसे क्लिक करेंगे, हम जब भी इसे क्लिक करेंगे जो सिंगल प्रोडक्ट पेज है हम उस पे आ जाएंगे। उस पे आने के बाद में ये देख लीजिए, ये जो हमारा सिंगल प्रोडक्ट इमेज जो है ये काफी बड़ी दिखाई दे रही है। अभी इसे भी हम फिक्स करते हैं। तो इस पे भी हमें क्या करना है, हमें इस पे राइट क्लिक करना है, इंस्पेक्ट करना है और ठीक वो वहाँ पर ऊपर दिए गए एरो पे क्लिक करके हमें इमेज पे क्लिक करना है। ये आ गया हमारा वो इमेज का क्लास, हमारा प्रोडक्ट इमेज का क्लास। अभी इसे हम क्या करेंगे, हमारा जो विड्थ है हम इसे ऑटो कर देंगे। ऑटो करने के बाद में इसकी हाइट को हम 500 px रख सक रख देंगे। आप चाहे तो ज़्यादा भी रख सकते हैं थोड़ा, पर मेरे हिसाब से 500 px अच्छा रहेगा। ये हमारी हाइट का प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो चुका है। पर हमारी जो इमेज है, प्रोडक्ट इमेज जो है वो लेफ्ट हैंड साइड की ओर आ चुकी है। तो इसे फिक्स करने के लिए हम हम एक और टैग ऐड करेंगे, मार्जिन। हमें यहाँ पे मार्जिन को ऑटो कर देना है। ऑटो करने के बाद में ये देखिए हमारा जो प्रोडक्ट इमेज है वो प्रॉपरली सेंटर में आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, हम ये जो हमारा कोड है इसे हम कॉपी कर लेंगे, हम आ जाएंगे कस्टमाइज में और नेक्स्ट लाइन पे आके हम इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में इसे पब्लिश कर देना है। पब्लिश होने के बाद में हम फिर से आ जाते हैं अपने वेबसाइट की ओर। वेबसाइट पे आने के बाद में हम इसे रिफ्रेश कर देंगे। ये देखिए हमारा जो प्रोडक्ट इमेज है वो प्रॉपरली साइज में आ चुका है। इसका जो इमेज साइज का प्रॉब्लम है वो फिक्स हो चुका है। अब हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें दिखाई देगा कि जो हमारा थंबनेल है और प्रोडक्ट का जो थंबनेल है उसका अलाइनमेंट काफ़ी बिगड़ चुका है। तो हम इसे भी अब फिक्स करेंगे। उसको भी हमें क्या करना है, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट पे क्लिक करना है। इंस्पेक्ट पे क्लिक करने के बाद में हम ये जो एरो है इस पर क्लिक करके हम वापस थंबनेल पे, थंबनेल इमेज पे क्लिक करेंगे। थंबनेल इमेज पे क्लिक करने के बाद में वहाँ पे हमें इसका क्लास मिल जाएगा। क्लास में हम आने के बाद में हम एक टैग ऐड करेंगे, हाइट। हाइट हमें ऑटो रखना है। ये देखिए ऑटो, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, इसे हम 150 px रख देते हैं। हाँ अब ये प्रॉपर दिख रहा है। 150 px रखने के बाद में हमें एक और टैग ऐड करना है मार्जिन का। मार्जिन को हम ऑटो कर देते हैं। ये ऑटो करने के बाद में जो हमारा इमेज जो है वो प्रॉपरली सेंटर में आ जाएगा। अब ये देखिए, ये हमारा इमेज प्रॉपरली अलाइन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, हमें हमें इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करके हम आ जाएंगे कस्टमाइज में। इसमें हम नेक्स्ट लाइन पे आके इसे पेस्ट कर देते हैं और इसे हमें कर देना है पब्लिश। ये हमारा कोड पब्लिश हो चुका है। अब हम आके इसे कट करना है और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे प्रोडक्ट इमेज का जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो चुका है और उसकी गैलरी भी प्रॉपर दिख रही है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक बटन ज़रूर दबाएं। Thank you.